महराष्ट में सरकार कठन के लिए राजपाल भकत सिंग कोश्यारी के निमंतर्ण देने के बावजूद बीजेपी पीछे हट गई दरसल ये बीजेपी की बड़ी रणीती का एक हिस्सा है क्योंकि निमंतर्ण एस्विकार करने से पहले बीजेपी की दो दोर की लंबी मीटिंग चली थी वर्षा बंगले में दोबारा हुई कोर मीटिंग की बैठक में वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये बीजेपी के राष्टिया द्धक्स अमिसा भी सामिल हुए और राज के नेताओं से चर्चा की इस तमाम मन्थन के बाद बीजेपी ने निने लिया कि वो राज में सरकार का गठन नहीं करेगी बीजेपी नेताओं का कहना है कि पार्टी किसी भी राज में सरकार बनाने का चल्दी मौका नहीं छोड़ती लेकिन हम महराष्ट में पीछे हट रहे हैं दरसल इसके पीछे बीजेपी की बड़ी सोच है और लंबी जो जल्द ही सामने आईगी विदान सबा चुनाव मिलक लड़ी बीजेपी और सिवसेना को जनता ने पांस साल के लिए वोट दिया था लेकिन चुनाव प्रणामा आने के बाद सिवसेना धाय धाय सार के मुखमंत्री पद पर अड़ गई जिस पर बीजेपी राजी नहीं हुई निमंतर मिनने के बाद भी बीजेपी ने सरकार गठन का प्रस्ताव ठुकरा दिया और अब शिवसेना एंसिपी और कांग्रेस के जरिये सरकार बनाने की कोशिश कर रही है दरसल बीजेपी की इस रणनीती के पीछे तीन कारण है पहल तो यह की बीजेपी शिवसेना पर मायूती तोडने का ठपा लगाएगी यानि यह आरोप अब बीजेपी शिवसेना पर लगाएगी कि उसने ही गड़बंदन को तोड़ा है बीजेपी इस कलंग से बचना चाहती थी है अब पूरे राज में वो इसका परचार करेगी इससे पहले 2014 विधानसभा चुनाओं में बीजेपी पर सिवसेना ने वर्सो पुराना गड़बंदन तोड़ने का आरोप लगाया था वही अगर सिवसेना कांग्रेस और न्सीपी के साथ मिलकर सरकार बनाती है तो इस बेमेल गड़बंदन का आरोप बीजेपी सिवसेना पर लगाएगी क्योंकि सिवसेना और इन दोनों दलों के भी 36 का आकड़ा रहा है और इनकी विचार धरा पूरी तरह से अलग है सिवसेना जहां कटर हिंदुत पार्टी मानी जाती है वही कांग्रेस और नसीपी पर अलपसंकर तुष्टिकरन का थप्पा लगा है बीजेपी इसी बेमेल मुद्दों को आधार बनाएगी और इन दलों को घेरेगी बीजेपी अनुचे 370 को रद करने तीन तलाक और देश में समान नागरिक सहीता जैसे मुद्दों पर सिवसेना से जबाब मांगेगी दरसल महाराष्ट में सरकार गठन न करने के पीछे बीजेपी का करनाटक से लिया गया सबक्त भी है 2018 के विदानसबा चुनाओं में बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी बनी थी और वी ऐसर यदुरप्पा ने सरकार का गठन भी किया था लेकिन विदानसबा में वो बहुत साबित नहीं कर सके और इस्तिफाते न पड़ा इसलिए बीजेपी नहीं चाती थी कि महराष्ट में भी दुबारा वो इस्तिफी दोराई जाए इसे देखते हुए बीजेपी ने सरकार न बनाने में बहतरी समझी और आप बीजेपी जनता के बीच ये संदेश देखी कि कि सिफसेना ने किस तरह से जनादेश का अपमान किया है और सत्ता के लिए बेमेल गड़ बंदन किया है और साथ ही जनता को ये भी समझाएंगे कि सत्ता में साज़िदार रहने के दोरान सिवसेना ने किस तरह से विकास कारियों में अडंगा डाला आरे कारेशेड और नाराण प्रयोजनाओं पर सिवसेना के रुक्की पोल खोली जाएगी तो ये थे तीन बड़े इशू तिस वज़े से बीजेपी ने महाराष्ट में सरकार का गठन नहीं किया